कैसे हैं आप लोग? आज एक प्रश्न मैं देखता हूं जो BPSC TRE 2 में पूछा गया है। सवाल बहुत ही आसान सा है, इसे देखते हैं कि कैसे सॉल्व करते हैं। तो जैसा कि दिख पा रहा है कि पर पावर क्या है, बारह एक्स प्लस छः और बराबर उनचास पर power three x plus twelve. तो इसमें निकालना है हमें क्या, एक्स। तो ये कैसे निकालना है, चलिए इसको देखते हैं। तो यहाँ पे है क्या, twelve x plus six equal to, हम फोर्टी नाइन को लिख सकते हैं क्या, फोर्टी नाइन को हम लोग लिख सकते हैं seven into seven, that mean seven to the power two. तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, seven to the power two to the power three x plus twelve. और जैसा कि हम लोग को पता है पावर पे पावर होता है तो पावर क्या करना होता है, गुना करना होता है, ठीक है। तो seven to the power two x plus six बराबर seven to the power two into three x plus twelve. तो ट्वेल्व एक्स प्लस सिक्स और सेवन टू दी पावर दो तीन ही छः एक्स और बारह दूनी चौबीस। अब देखिए हम लोग को पता है कि जब बेस सेम हो, एक रूल हम लोगों ने पढ़ा है क्या, कि अगर a to the power m हो बराबर हो b to sorry a to the power n हो, तो ऐसे तभी संभव है जब दोनों का पावर भी बराबर हो। A to the power m, a to the power n, यह तभी बराबर हो सकता है जब दोनों की घात यानी पावर भी बराबर हो, यानी m बराबर n हो सकता है, तभी यह संभव है। तो यहाँ पे हम वही नियम लगा देते हैं, जब बेस हम दोनों को सेम दिख रहा है तो हम लोग को क्या करना होगा, पावर सेम करना होगा। तो चलिए कर लेते हैं। ट्वेल्व एक्स प्लस सिक्स बराबर सिक्स एक्स प्लस ट्वेल्व। अब देखिए एक्स वाले को टर्म को हम उस तरफ भेज दे रहे हैं तो क्या हो जाएगा, twelve x minus six x, और ये वाला जो टर्म है मैं उधर भेज दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि ट्वेंटी फोर है तो ट्वेंटी फोर माइनस सिक्स। अब देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या है कि बारह में से छः एक्स गया तो छः एक्स बराबर यहाँ पे क्या आ गया अठारह, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएंगे अठारह बटा छः, छः से काट दिया तीन, यानी एक्स बराबर क्या आ गया अपना थ्री। तो इतना आसान सा सवाल था और इसको हम लोग जल्दी में कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.